Hello दोस्तों, amber Heard और उनकी lawyer Elaine bredehoft अब जेल जा सकती हैं। हाँ, सही सुना। Amber Heard और Johnny Depp defamation trial के दौरान Amber Heard ने तब कोर्ट में एक ऐसा झूठ बोला था जिसकी पोल अब इस ट्रायल के खत्म हो जाने के बाद भी खुल रही है। ये झूठ इतना बड़ा था कि इसकी पोल खुल जाने के बाद Amber Heard और उनकी lawyer jail भी जा सकती हैं। ये इस केस में एक नया खुलासा है जिसके कॉन्सिक्वेंसेस Amber Heard के लिए मुश्किलें खड़ी करने वाले हैं। कौन सा वो झूठ था और उसके अब क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, let's find out in today's video.
Amber Heard told a Virginia courtroom and the world that Johnny Depp physically and sexually and emotionally abused her for years.
There's some news stemming from the Johnny Depp Amber Heard defamation case I'd like to discuss.
सबसे पहले हम एक वीडियो देखते हैं जिसे रिसेंटली ही अपलोड किया गया है। इस वीडियो में ये लेडी कुछ ऐसी बात बता रही है जिसके बाद ये केस एक नया टर्न ले सकता है, लेकिन अगर जॉनी डेप चाहे तो। तो चलिए पहले सुनते हैं इस लेडी ने क्या कहा और इस लेडी की बातों में कितनी सच्चाई है। मैंने आपके लिए इसे हिंदी में भी ट्रांसलेट किया है ताकि हिंदी ऑडियंस के लिए भी इस केस को समझने में आसानी हो।
Amber has perjured herself, and then Elaine repeated it. Do you remember during the trial, Amber testified she had spent $6 million in attorney's fees. Camille immediately jumped up, objected, and said, Your Honor, this is part of a motion in limine. During Elaine's closing, she repeated that, even though that was part of a motion in limine, meaning the court had already ruled that attorney's fees didn't get to be brought up during the trial. And she said, this woman has already spent $6 million in attorney's fees. It just came out that Amber was not paying her attorney's fees. She had a homeowner's insurance policy that was. The gray-haired woman that you saw multiple times coming in and out of the back room with Amber was actually a representative from the insurance company. So not only did Amber lie blatantly on the stand and say she had spent the $6 million on attorney's fees, and that was one of the reasons she hadn't turned over the donations. Elaine knew who is paying her bill, but she repeated it in closing. I would not want to be Elaine and have this reported as an ethical violation and explain away that you didn't know who was paying your bill. You had no idea it was the insurance company and not E-, Amber.
Actually ये एक बड़ा खुलासा है जिसके बाद Amber Heard और उनकी lawyer Elaine bredehoft के अगेंस्ट कई ऐसे एविडेंस भी मिले हैं जो इन दोनों को जेल में बंद करवा सकते हैं। भले ही Amber Heard और जॉनी डेप के बीच चल रहे डेफेमेशन ट्रायल का रिजल्ट आ चुका है, लेकिन अभी भी कोर्ट में कहे गए कई सारे ऐसे स्टेटमेंट्स हैं जिन्हें Amber Heard के अगेंस्ट यूज कर उन पर और भी चार्जेस लगवाए जा सकते हैं, जिनमें से कुछ तो न केवल उन्हें जेल में भेज सकते हैं बल्कि उनकी lawyer Elaine bredehoft को भी जेल में बंद करवा सकते हैं।
इस वीडियो में हम Amber Heard और उनकी lawyer के उन सभी स्टेटमेंट्स के बारे में पता लगाने वाले हैं जिनकी वजह से एम्बर के साथ साथ उनकी lawyer की भी मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। एक्चुअली ये खुलासा तब हुआ जब एक टिकटॉक यूजर जो कि टर्नबुल ब्रोकमायर लॉ ग्रुप की एक मेंबर भी है, टिकटॉक पर एक वीडियो अपलोड करती है जिसमें वो ये एक्सप्लेन करती है कि कोर्ट में प्रोसीडिंग के दौरान कैसे Amber Heard और उनकी lawyer ने कई सारे झूठ बोले थे, जिसके कॉन्सिक्वेंसेस इस केस के खत्म होने के बाद भी काफी सीरियस हो सकते हैं। वीडियो में दिख रही ये लेडी एक्चुअली एक लॉ फर्म की मेंबर है जिनका नाम एडेल लुइस ब्रोकमायर है और इनके अनुसार ट्रायल के दौरान Amber Heard ने बताया था कि उन्होंने 6 मिलियन डॉलर अपने लॉयर्स की फीस पर खर्च कर दिए हैं। इस जवाब के रेस्पॉन्स में कैमिल वास्क्वेज ने इमीडिएट ऑब्जेक्ट भी किया था और ये कहा था कि कोर्ट में ये बताना कि वो अब तक अपने लॉयर्स पर कितने पैसे खर्च कर चुकी हैं बस कोर्ट को इमोशनली ब्लैकमेल करने जैसा ही है, क्योंकि जब कोर्ट के बाहर इन लॉयर्स को हायर किया जा रहा था तब कोर्ट को ये नहीं बताया गया था कि वो कितने पैसे अपने लॉयर्स को हायर करने में खर्च कर रहे हैं। और अब जब कोर्ट में क्लोजिंग स्टेटमेंट्स दिए जा रहे थे तब इस बात को ऊपर लाना कि लॉयर्स की फीस पर कितने पैसे खर्च किए गए, ये बस कोर्ट को इमोशनली ब्लैकमेल करने के लिए बनाए जा रहे स्टेटमेंट्स हैं। और जब कैमिल ने इस बात को लेकर कोर्ट में ऑब्जेक्शन किया तभी से ही कोर्ट ने ये डिसीजन लिया कि अब से Amber Heard और उनकी लीगल टीम लॉयर्स की फीस को लेकर कोर्ट में कुछ भी नहीं कहेंगे। लेकिन फिर भी Amber Heard की lawyer Elaine bredehoft ने इसकी परवाह ना करते हुए कोर्ट में अपने क्लोजिंग स्टेटमेंट्स के दौरान फिर से 6 मिलियन डॉलर की बात कोर्ट के सामने रखी। न्यूयॉर्क पोस्ट के अनुसार Amber Heard की lawyer bredehoft ने दावा किया कि Amber Heard ने 2016 से 2022 तक 6 मिलियन डॉलर लॉयर्स पर खर्च कर चुकी हैं। bredehoft ने यह भी दावा किया कि लॉयर्स की 6 मिलियन फीस की वजह से ही Amber Heard पूरा 7 मिलियन डॉलर डोनेट नहीं कर पाई थी। एक्चुअली जो इस केस को शुरू से फॉलो कर रहे हैं उन्हें Amber Heard के डोनेशन वाले झूठ के बारे में पता होगा जो उन्होंने सबके सामने कोर्ट में बोला था, लेकिन जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बता देना चाहता हूं कि 7 मिलियन डॉलर वो अमाउंट था जो कि जॉनी डेप ने Amber Heard को डाइवोर्स सेटलमेंट अमाउंट के तौर पर 2016 में दिए थे। लेकिन कोर्ट में एम्बर ये कहती रही कि उन्होंने ये पूरा अमाउंट डोनेट कर दिया है, जबकि उन्होंने ये अमाउंट डोनेट नहीं किया था, बस इसे डोनेट करने की प्रतिज्ञा ली थी।
Sitting here today, Ms. Heard, you still haven't donated the $7 million divorce settlement to charity. Isn't that right?
Incorrect. I pledged the entirety of the settlement, 7 million to charity, and I, fulf- I intend to fulfill those obligations.
No, Ms. Heard, that, that's not my question. Ms. Heard, Ms. Heard, Ms. Heard, that's not my question. Please, try to answer my question.
What was your question?
और जब कोर्ट में उनका ये झूठ पकड़ा गया तो उनके लॉयर्स ये कहने लगे कि एम्बर ने इसलिए चिल्ड्रन हॉस्पिटल और अमेरिकन सिविल लिबर्टी यूनियन को ये अमाउंट डोनेट नहीं किया था क्योंकि उन्हें अपने लॉयर्स की फीस देनी थी। bredehoft ने यह भी दावा किया कि जब से जॉनी डेप ने उन पर केस किया और उनके अगेंस्ट उन्हें बदनाम करने के लिए कैंपेन चलाया, तभी से ही Amber Heard जरूरत से ज्यादा फीस अपने लीगल टीम को दे चुकी है। लेकिन कोर्ट में लॉयर्स की फीस के बारे में डिस्कशन करने से रोके जाने के बावजूद भी एलेन बार बार इस बात को कोर्ट में रिपीट करती रही। उनके लॉयर्स कोर्ट में सब जानते हुए भी बस एम्बर की तरफ से झूठ बोले जा रहे थे ताकि वो बस कैसे भी करके एम्बर को बचा सके।
लेकिन लास्ट में इस ट्रायल में फैसला किसके पक्ष में आया ये हम सभी जान चुके हैं। लेकिन जब से Amber Heard की इंश्योरेंस रिप्रेजेंटेटिव के बारे में खुलासा हुआ है, तभी से ही इस डिफेमेशन ट्रायल के खत्म हो जाने के बाद भी एक नया ट्विस्ट इस केस में आ गया है। पेंसिल्वेनिया की एक फेमस अटॉर्नी हैदर ने न्यूयॉर्क पोस्ट से बात करते हुए इस मामले में अपने विचार रखे और बताया कि अगर किसी पर डिफेमेशन केस किया जाता है तो उसमें यह नहीं देखा जाता कि आपका कितना पैसा उस केस को लड़ने में खर्च हुआ है। उन्होंने ये भी कहा कि इंश्योरेंस कंपनी हमेशा ही कवरेज को डिनाई करने का एक ऑप्शन अपनी बैक पॉकेट में रखती है, क्योंकि अगर आप किसी पब्लिक फिगर पर उन्हें झूठे केस में फंसाने के लिए उन पर मानहानि केस फाइल करते हैं तो इंश्योरेंस कंपनी उस ट्रायल के दौरान हुए खर्चे को कवर नहीं करेगी, क्योंकि ये इंश्योरेंस का एक गलत इस्तेमाल होगा। एक्चुअली बहुत सी ऐसी इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं जो डिफेमेशन केस पर फुल कवरेज देती हैं, लेकिन उनके भी यही एक्सेप्शन होते हैं कि अगर डेफेमेशन केस किसी पब्लिक फिगर को बदनाम करने के लिए किया जा रहा है तो वो इंश्योरेंस कवर नहीं करेंगे। और इस डिफेमेशन केस में अभी तक देखा भी यही गया है कि Amber Heard इस पूरे ट्रायल के दौरान बस जॉनी डेप को बदनाम करने में लगी हुई थी, वो फिर चाहे कोर्ट में हो या कोर्ट के बाहर वॉशिंगटन पोस्ट के जरिए, बस वो जॉनी डेप को बदनाम करने में लगी हुई थी, जिसके बाद जॉनी डेप को अपने करियर में भी बहुत से बड़े लॉसेस का सामना करना पड़ा। वर्जीनिया के जाने माने लॉयर स्टेफन एमर्ट का इस बारे में कहना है कि अगर Amber Heard ये कह रही है कि वो डेफेमेशन केस हार जाने के बाद कोर्ट द्वारा लगाया गया फाइन पे नहीं कर सकती, तो उनकी प्रॉपर्टी जिस पर वो प्रेजेंटली रह रही है उसे जब्त कर लिया जाएगा, और अगर इस प्रॉपर्टी की वैल्यू भी फाइन को कवर नहीं कर पाती तो एम्बर को जेल जाना पड़ेगा। और दूसरा जो पॉइंट जिस पर एम्बर जेल जा सकती हैं वो ये है कि एम्बर ने अपने लॉयर्स को दी जाने वाली फीस को लेके भी झूठ बोला था, और ये एक ऐसा झूठ था जिसे एम्बर की लॉयर ने भी कई बार कोर्ट में रिपीट किया, जो कि एक सीरियस वायलेशन है। और अगर जॉनी डेप के लॉयर इस बात को लेकर कोर्ट में अपील करते हैं तो एम्बर और उनकी lawyer एलेन ये दोनों ही जेल जा सकती हैं। ये न्यूज़ जैसे ही इंटरनेट पर वायरल हुई तो सभी लोग अपने अपने व्यूज़ के साथ इस पर कमेंट करना शुरू करने लगे। जैसे कि एक यूजर ने कमेंट किया कि ये एक फनी बात है कि एलेन ने अपने क्लोजिंग स्टेटमेंट पर झूठ बोला था कि Amber Heard छह मिलियन डॉलर अपने लॉयर्स की फीस भी नहीं पे कर सकेगी, जबकि वो ये जानती थी कि एम्बर की होम इंश्योरेंस कंपनी ये पूरा बिल पे कर रही है, लेकिन इसके बाद भी उसने झूठ बोला। दुनिया भर के बहुत से लोग अब इस खुलासे को सुनकर इस केस में आगे क्या होगा ये जानना चाहते हैं, क्योंकि इस खुलासे के बाद मिलियंस ऑफ ट्वीट्स और कमेंट्स Amber Heard और उनकी लॉयर्स के अगेंस्ट किए जा रहे हैं, जिससे एक बात तो क्लियर हो जाती है कि Amber Heard द्वारा सच में ही जॉनी डेप को झूठे डेफेमेशन केस में फंसाया जा रहा था और कोर्ट में एम्बर का बार बार रोना भी झूठ ही था। लेकिन अगर इस केस में Amber Heard जीत जाती तो उन्होंने जॉनी डेप पर 100 मिलियन डॉलर का डेफेमेशन केस किया हुआ था, जिससे ये साफ साफ साबित हो रहा है कि Amber Heard ने जॉनी डेप पर पैसों के लिए केस किया था। आपकी इस बारे में क्या राय है, प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस चैनल पर और भी informative videos के लिए please subscribe to this channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।